Mehbooba Mufti का एक बयान सामने आया है, जिस बयान में पूर्व मुख्यमंत्री और पीडीपी अध्यक्षा Mehbooba Mufti ने यह कहा है कि वो Jammu Kashmir में असेंबली के चुनाव नहीं लड़ेंगी, क्योंकि वो उस असेंबली की सदस्या रही हैं जिस असेंबली में दो झंडे हुआ करते थे, दो संविधान हुआ करते थे। एक तरफ भारत का तिरंगा था और दूसरी तरफ Jammu Kashmir का अपना हल वाला झंडा था। Mehbooba Mufti ने कहा कि मेरा इमोशनल रिश्ता 370 के साथ है, इसलिए मैं Jammu Kashmir में असेंबली के चुनाव नहीं लड़ूंगी। लेकिन पार्लियामेंट के चुनाव को लेकर उन्होंने यह कहा कि पार्लियामेंट के बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता। यानी पूर्व मुख्यमंत्री Mehbooba Mufti के ने बयान देकर यह कहा है कि Jammu Kashmir में जब भी असेंबली के चुनाव होंगे वो असेंबली के चुनाव में शामिल नहीं होंगी, वो असेंबली के चुनाव नहीं लड़ेंगी। तो पीडीपी की तरफ से अगर Mehbooba Mufti असेंबली के चुनाव में नहीं उतरेंगी तो असेंबली के चुनाव में मुख्यमंत्री का चेहरा पीडीपी की तरफ से कौन होगा, अब ये एक बड़ा सवाल। लेकिन दूसरी अहम बात ये कि यही बात उमर अब्दुल्ला ने कही थी, उन्होंने भी यही कहा था कि मैं यूनियन टेरिटरी में, केंद्र शासित प्रदेश में असेंबली के चुनाव नहीं लड़ूंगा, जब तक पूर्ण राज्य का दर्जा नहीं मिलता तब तक मैं चुनाव नहीं लड़ूंगा। उससे पहले doctor Farooq Abdullah, national conference, PDP और अन्य सभी दलों ने कहा हम पंचायत के चुनाव नहीं लड़ेंगे, हम पंचायत के चुनाव में हिस्सा नहीं लेंगे, और इसलिए हिस्सा नहीं लेंगे क्योंकि हमसे 370 छीन लिया गया है। और लेकिन उसके बाद देखने को क्या मिला कि पंचायत के चुनाव में तो नेशनल कॉन्फ्रेंस पीडीपी ने हिस्सा नहीं लिया, लेकिन बाद में जब बीडीसी और डीडीसी की बारी आई तो डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने बयान देकर यह कहा कि वो हमारी सबसे बड़ी गलती थी, सबसे बड़ी भूल थी कि हमने पंचायत के चुनाव नहीं लड़े, हमें लड़ने चाहिए थे। हमें किसी भी जगह भारतीय जनता पार्टी को स्पेस नहीं देनी है, जगह नहीं देनी है, जहां मौका मिले वहां बीजेपी का हमको मुकाबला करना है। असेंबली के चुनाव को लेकर अब पूर्व मुख्यमंत्री और नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेता उमर अब्दुल्ला को डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने नेशनल कॉन्फ्रेंस के एक अधिवेशन में कहा, मैं उमर अब्दुल्ला तुमसे कहता हूं कि आप भी असेंबली का चुनाव लड़ोगे। तो यानी उमर अब्दुल्ला को रास्ता उनके पिताजी ने दे दिया कि जब भी असेंबली के चुनाव होंगे उमर अब्दुल्ला को भी चुनाव लड़ना पड़ेगा। और उमर अब्दुल्ला उस समय कह सकते हैं मैं तो लड़ना चाहता नहीं था, लेकिन मेरे पिताजी ने मुझे कहा, वो पार्टी के अध्यक्ष हैं, अध्यक्ष के तौर पर उनका हुक्म है, इसलिए मैं चुनाव लड़ने लगा हूं। अब पूर्व मुख्यमंत्री Mehbooba Mufti भी यही कह रही हैं। और दूसरी तरफ अगर आप पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी को बड़े ध्यान से देखेंगे तो आपको नजर आएगा कि पूर्व मुख्यमंत्री Mehbooba Mufti पीडीपी में अपनी सुपुत्री इल्तिजा मुफ्ती के लिए टीम तैयार कर रही हैं और इल्तिजा मुफ्ती भी आहिस्ता आहिस्ता अलग अलग चैनलों के ऊपर, वेब पोर्टलों के ऊपर बयान देती नजर आ रही हैं, राजनीतिक बयान दे रही हैं, राजनीतिक कटाक्ष कर रही हैं। हर तरीके से नजर आ रहा है कि पूर्व मुख्यमंत्री Mehbooba Mufti वही कर रही हैं जो उनके पिता मुफ्ती मोहम्मद सैयद ने अपने कालखंड में किया था। यानी उन्होंने भी कोशिश की थी एक टीम तैयार करने की, जो टीम उनके बाद Mehbooba Mufti के साथ काम करे। लेकिन अफसोस ये कि मुफ्ती मोहम्मद सैयद के देहांत के बाद Mehbooba Mufti उस टीम को अपने साथ नहीं चला सकी और टीम के ज्यादातर सदस्य भागकर या तो अपनी party People's Conference, National Conference में चले गए। अब उनकी सुपुत्री, चूंकि जिस तरीके से वो पॉलिटिकल बैटल फ्रंट पर आई हैं और जिस तरीके से वो राजनीति कर रही हैं और जैसे वो ताबड़तोड़ बयान दे रही हैं, अलग अलग वेब पोर्टल्स पर आपको उनको सुनने को मिलता है। आप न्यूज इनसाइडर पर उन्हें सुनते हैं, आप हल्ला बोल पर उनको सुनते हैं, आप गुलिस्तान के मंच पर उनको सुनते हैं, आप अलग अलग वेब पोर्टल्स पर उनको सुनते हैं। उससे साफ तौर पर यह पता चलता है कि आहिस्ता आहिस्ता Mehbooba Mufti ने इल्तिजा मुफ्ती को पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी का आने वाले कल में मुख्यमंत्री के उम्मीदवार के तौर पर उन्हें पेश करने का आहिस्ता आहिस्ता सिलसिला शुरू कर दिया है। मैं ये नहीं कहता हूं कि कल सुबह ही ये ऐलान हो जाएगा। वो भी जानती हैं कि राजनीति एक लंबा समय मांगती है, वो भी जानती हैं कि राजनीति में एक लंबे समय तक स्ट्रगल करना पड़ता है, उसके बाद जाकर जो है आपकी स्थिति बनती है चुनाव लड़ने वाली, आपकी स्थिति बनती है चुनाव जीतने वाली। इस खेल में Mehbooba Mufti माहिर हैं। वो जानती हैं कि उन्हें एक लंबा वक्त लगा था लोगों के बीच में पीडीपी को ले जाने में, और जब वो पीडीपी को लेकर लोगों के बीच में गई, उसी का कारण है कि आज लगभग 25 साल के बाद पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के पास पूरे Jammu Kashmir में National Conference, BJP, National Conference, Congress के बाद सबसे बड़ा कैडर है। और अगर मैं ये कहूं कि बीजेपी, नेशनल कॉन्फ्रेंस के बाद तीसरे नंबर का सबसे बड़ा कैडर पीडीपी के पास है तो गलत नहीं होगा। आज भी पीडीपी के पास कैडर है, नेता जरूर पार्टी छोड़कर भाग गए होंगे, लेकिन पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के पास जमीन पर कई कॉन्स्टिट्यूएंसीज में आज भी कैडर है। उनके ब्लॉक के प्रेसिडेंट हैं, उनके जिला स्तर पर काम करने वाले लोग हैं, जम्मू में उनकी टीम है, जम्मू के सभी जिलों में उनकी टीम काम कर रही है, छोटी बड़ी जो मर्जी कह लीजिए, लेकिन टीम तो उनके पास है। तो इसका मतलब ये कि Mehbooba Mufti जानती हैं कि इल्तिजा को एक लंबा वक्त लगेगा राजनीति Jammu Kashmir की सीखने और समझने में, और अभी हालात भी ऐसे नहीं हैं जिन हालात में यह कहा जाए कि कल अगर चुनाव होंगे तो पीडीपी भारी बहुमत के साथ जो है चुनाव जीतेगी। ऐसी स्थिति इस समय पीडीपी की नहीं है।
एक मंजे हुए राजनेता के तौर पर Mehbooba Mufti जानती हैं कि वो स्थिति अभी नहीं है। तो बिल्डिंग ब्लॉक्स, यानी अब आहिस्ता आहिस्ता तैयारी कर रहे हैं अगली जनरेशन के हवाले राजनीति करने की, अगली जनरेशन के हवाले पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी, जो मुफ्ती सैयद Mehbooba Mufti का ख्वाब था, उस पार्टी को एक पहले तो मजबूत विपक्ष की पार्टी बन जाती और उसके बाद इस पार्टी को Jammu Kashmir में कोने कोने तक पहुंचाने की जो कोशिशें उन्होंने की और जो झटके उन्हें 2014 के बाद लगे, उन झटकों से उभरने के लिए वो जानती है समय लगेगा। इसीलिए ऐसा लगता है कि Mehbooba Mufti ने असेंबली के चुनाव को लेकर जो बयान दिया है, उस बयान के पीछे यही है कि वो आने वाले कल में अपनी जगह इल्तिजा को देखती हैं। इसीलिए उन्होंने कहा है कि असेंबली के चुनाव में मैं हिस्सा नहीं लूंगी, क्योंकि ये 370 एक भावनात्मक मुद्दा है और उस भावनात्मक मुद्दे के साथ मेरा एक इमोशनल कनेक्ट है, यानी भावनात्मक कनेक्ट है। उस कनेक्ट के चलते मेरे लिए संभव नहीं होगा कि मैं असेंबली का चुनाव लड़ूं। लेकिन वहीं पर मिसाल उमर अब्दुल्ला की है, उन्होंने भी यही कहा था मैं चुनाव नहीं लड़ूंगा, लेकिन बाद में डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने कहा उमर अब्दुल्ला आप चुनाव लड़ेंगे।